आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
ये क्वेश्चन हमें दिया है कि कॉलम ए और कॉलम बी हमें दिए हुए हैं। इस तरह से हमें कॉलम ए पर कुछ परिभाषाएँ दी हुई हैं या हम कह सकते हैं कुछ तथ्य दिए हुए हैं। तो कॉलम बी पर उसका कौन सा मान मैच करता है वो हमें निकालना है। पहले हमें क्या दिया हुआ है कि वह कौन सा पैमाना है जिसमें हिमांक को बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट तथा भाप बिंदु को 212 डिग्री फ़ारेनहाइट लेकर 180 बराबर भागों में बांटा गया है। तो इस तरह से अगर हम पहले पैमाने की बात करें तो हम एक स्केल की तरह ले लेते हैं जिसमें सबसे नीचे का पॉइंट जो होता है, जैसे हम एक तरह से हिमांक कहते हैं या बर्फ़ का बिंदु कहते हैं, वो कितना होता है? बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट के रूप में। मान लिखे तो ये होता है 212 डिग्री फ़ारेनहाइट के रूप में। ये होता है तो फ़ारेनहाइट है तो वो पैमाना फ़ारेनहाइट पैमाना होगा। अगर हम इसके बीच के की दूरी अगर यहाँ पर 180 हमें पता चलती है कि अगर हमने इसे घटाया या अंतर स्पष्ट किया तो 180 होता है, और 180 को अगर हमने 180 बराबर भागों में बांट दिया तो प्रत्येक जो भाग होता है वो एक डिग्री फ़ारेनहाइट कहलाता है। तो इस तरह से कौन सा पैमाना हुआ? फ़ारेनहाइट पैमाना। तो फ़ारेनहाइट पैमाना अगर है तो हम उसके लिए उत्तर कौन सा होगा? तो फर्स्ट के लिए अगर हम देखें तो यहाँ पर कॉलम बी में देखना होगा तो जे यहाँ पर आता है फ़ारेनहाइट पैमाने के रूप में इसका सही उत्तर। तो हमारे लिए इसका मान क्या हो जाता है? जे के रूप में। दूसरा क्या है? दूसरा बोला गया है कि वह कौन सा पैमाना है जिसमें हिम बिंदु शून्य डिग्री यहाँ पर रूमर के रूप में और भाप जो बिंदु है वो 80 डिग्री रूमर के रूप में माना गया है, और इसे अगर हम समान 80 बराबर भागों में बांटें तो ये इस तरह से पैमाना प्रदर्शित होगा। तो इसे फिर से हम पैमाने की तरह देख लेते हैं कि हमने क्या करा। यहाँ पर एक पैमाना लिया हुआ है, सबसे नीचे का बिंदु अगर हम लें तो उसे हिम बिंदु कहते हैं, और शून्य यहाँ पर शून्य डिग्री रूमर के रूप में होता है, और ऊपर के बिंदु को देखें तो 80 डिग्री रूमर होता है। इस तरह से इन दोनों के बीच की दूरी देखें तो 80 होती है, और 80 को 80 बराबर भागों में अगर हम बांट दें तो एक भाग जो कहलाता है वो एक डिग्री रूमर कहलाता है। तो ये किस प्रकार का पैमाना होगा? ये रूमर पैमाना होगा। तो रूमर पैमाना कहाँ पर आ रहा है? वो एच पे आ रहा है। तो हमारे लिए रूमर पैमाना इसका मतलब दूसरे का उत्तर होगा एच के रूप में। तीसरा है हमारे पास कि किसी पैमाने पर मापे गए ताप को दूसरे पैमाने में दूसरे पैमाने के ताप में बदला जा सकता है। पर ऐसा कुछ सूत्र देखना होगा। तो सूत्र अगर हम देख रहे हैं तो देखिए के यहाँ पर क्या बता रहा है, के यहाँ पर केल्विन पैमाने को बता रहा है, और सेल्सियस पैमाने पे अगर हमने दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच को जोड़ दिया तो इस तरह से हमें केल्विन पैमाने पर वो सेल्सियस के माप ज्ञात होते हैं। तो हमारे लिए बी जो होगा इसका उत्तर होगा कि हम किसी भी पैमाने पर मापे गए ताप को दूसरे पैमाने में इस सूत्र की सहायता से बदल सकते हैं। तो तीसरे के लिए हमारा उत्तर क्या होता है? बी होता है। इस तरह चौथा हमारे क्या, हमारे पास क्या दिया हुआ है कि ऐसा कौन सा समीकरण है जिससे एक निकाय का ताप ज्ञात होने पर हम दूसरे निकाय का ताप ज्ञात कर सकते हैं या ज्ञात किया जा सकता है। तो अब हम ये देखें तो हमारे पास क्या-क्या पद दिए हुए हैं। इस अनुसार अगर हम देखते हैं तो हमारे पास जो आई होता है, आई ऑप्शन, ये क्या बताता है कि एक निकाय का ताप अगर हमें ज्ञात है, मान लीजिए T1 के रूप में, और T2 का मान हमें ज्ञात करना होता है दूसरे निकाय का, तो वो किस तरह से संबंधित होता है पहले निकाय और दूसरे निकाय में, ये x के आधार पर प्राप्त किया जाता है। और इसी सूत्र की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, हम चौथे के लिए जो दिया हुआ है कि इस एक निकाय का ताप ज्ञात होने पर दूसरे निकाय का ताप ज्ञात किया जा सकता है। इस तरह से अगर हम पांचवे की बात करें कि किसी गैस का आयतन दाब एवं ताप निर्भर करता है या निर्भर होते हैं, तब ये निर्भर करेगा चार्ल्स के नियम से। तो चार्ल्स का नियम क्या बता रहा है? चार्ल्स का नियम ये बताता है कि नियत दाब पर अगर हम बात करें तो दाब का मान पी का मान अगर नियत होगा, कांस्टेंट के रूप में हमने ले रखा, तो ये बताता है कि गैस के एक निश्चित द्रव्यमान के आयतन वो तापमान के अनुक्रमानुपाती होते हैं। चार्ल्स का नियम, और यही किसी गैस के लिए उसके आयतन दाब एवं ताप पर निर्भर करता है। ये छठवां हमें पूछा जा रहा है। छठवां क्या है कि रेखीय प्रसार गुणांक अल्फा का मान किसके बराबर होता है। तब रेखीय प्रसार गुणांक को हम समझें, इसे हम प्रदर्शित करेंगे अल्फा से। अल्फा ये किस पर निर्भर करे? प्रारंभिक रूप से उस पदार्थ के लिए उसकी लंबाई पर, उसके लंबाई में होने वाले परिवर्तन और उसके साथ ताप में होने वाले परिवर्तन पर। तो अगर हम देखें तो लंबाई से प्रस्तुत किया जाता है और इसके सूत्र को अगर हम यहाँ पर लिखना चाहें तो रेखीय प्रसार गुणांक का सूत्र जो होता है एक तरह से क्या होता है, लंबाई में होने वाले परिवर्तन को प्रदर्शित अगर हम करें, ठीक है, तो उसका मान होगा प्रारंभिक लंबाई एल, रेखीय प्रसार गुणांक अल्फा और गुणा हम करें तो ताप में होने वाले परिवर्तन डेल टी के यहाँ पर गुणनफल के बराबर होता है। इस तरह से अगर हम रेखीय प्रसार गुणांक अल्फा का मान निकालना चाहें तो वो क्या होगा, वो होगा डेल एल बटे एल और ये डेल टी के रूप में, ठीक है। तो ये हमारे पास मान होगा। इस तरह से ये रेखीय प्रसार गुणांक का मान हमारे लिए हुआ, ठीक है। इसे हम देखें विकल्प के रूप में तो कहाँ पर विकल्प हमारा होगा, सी के रूप में, तो यहाँ पर हमने सी ले लिया। अब देखिए, अब अगला दिया है हमें क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बीटा का मान किसके बराबर होता है। तो क्षेत्रीय प्रसार गुणांक अगर हम देखें तो इसे बीटा से अगर हम व्यक्त कर रहे हैं, ये भी किस पर निर्भर करेगा, क्षेत्र के अनुसार। क्षेत्र के अनुसार यहाँ पर हम बीटा से अगर व्यक्त कर रहे हैं तो देखिए डी विकल्प हमें जो दिखा रहा है वो इसका उत्तर होगा। क्यों? क्योंकि बीटा यही व्यक्त करता है क्षेत्रीय प्रसार गुणांक के मान को, जिसका मान क्या होता है, क्षेत्रफल में होने वाले परिवर्तन बटे प्रारंभिक क्षेत्रफल और ताप में होने वाले परिवर्तन के अनुपात के बराबर। तो हमारे लिए डी इसका सही उत्तर होगा। किसके लिए? सातवें के लिए। आठवां हमें क्या पूछा जा रहा है, किसी पदार्थ का आयतन प्रसार गुणांक और उसके क्षेत्रीय प्रसार गुणांक को गुणांक का मान कितना गुना होता है, अगर हमने तुलना करी है तो आयतन प्रसार गुणांक और रेखीय प्रसार गुणांक की। उत्तर होगा विकल्प ई। विकल्प ई मतलब कॉलम बी पर जो ई है वो, जहां पर गामा जो होता है वो आयतन प्रसार गुणांक को प्रदर्शित करता है और अल्फा रेखीय प्रसार गुणांक को प्रदर्शित करता है, ठीक है। ये इस तरह से मान हुए। तो एफ, अब हम आगे देखें तो नौवां जो हमारे पास है वो क्या बोल रहा है, विशिष्ट ऊष्माधारिता किस पर निर्भर करती है। तो अब हम ये कहें कि विशिष्ट ऊष्माधारिता ये पदार्थों की प्रकृति पर निर्भर करेगी। किस तरह से? अगर पदार्थ अलग अलग होंगे तो उनके प्रकृति के अनुसार विशिष्ट ऊष्माधारिता किसी पदार्थ के लिए भी अलग अलग होगा। तो इसे हम एफ से प्रदर्शित करते हैं। तो एफ के लिए पदार्थ की प्रकृति हमारे पास होगा तो ये हमारे लिए उत्तर होगा, ये हमारे लिए एफ का मान हुआ। उसके पिछले के लिए मान कितना था, ई था। और अंतिम में पूछा जा रहा है विकिरण पिंड का द्रव्यमान अधिक होने पर ठंडा होने की दर क्या हो जाती है। तो इस तरह से अगर हमारे पास लास्ट बचा हुआ है वो जी है, वो कम प्रदर्शित कर रहा है, तो कम का मान हमारे लिए सही होगा। इस तरह से ये हमारे उत्तर होंगे। तो 10 के लिए उसका मान कितना होता है, ये कैपिटल जी से व्यक्त होता है, ठीक है। तो ये हमारे लिए उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।